ये है low pass filter board जो कि मेनली subwoofer के लिए यूज़ होता है और ये सर्किट लो फ्रिक्वेंसी देने के लिए बना है। और ये है पीसीबी लेआउट यानी कि circuit diagram. पीसीबी लेआउट मैंने मोबाइल में ही pcb droid app से डिज़ाइन किया है। ये है प्लास्टिक शीट और अगर आप मेरे चैनल पहले से देखते आ रहे हैं तो आपको पता ही है मैं कैसे पीसीबी बनाता हूँ, बहुत ही सिंपल तरीके से, कम खर्चे में। तो सबसे पहले जो पीसीबी लेआउट था उसमें जहाँ जहाँ होल बनेगा वहाँ वहाँ पे मार्किंग कर लेंगे। ये आपको पता ही है क्योंकि मैंने पहले ही वीडियो में ऑलरेडी डाल रखा है और भी वीडियोस में। और उसके बाद ड्रिल करना है जहाँ जहाँ पे मार्किंग है। ये मेरा मार्किंग्स है और आपको पता ही होगा कि वन एम एम ड्रिल करना है हमें और ज़्यादा बड़ा होल नहीं करेंगे, नहीं तो जो कंपोनेंट्स है वो लूज बन जाएगा। ऑडियो फ्रिक्वेंसी 20 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज तक होता है और एक स्पीकर ड्राइवर जो होता है वो एक पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी पे चलता है। ये नहीं कि एक मैंने ट्विटर उठा लिया और उस ट्विटर पे मैंने ऑल फ्रिक्वेंसीज दे दिया, इससे वो ट्विटर जो है वो अच्छा रिस्पॉन्स नहीं देगा। और सेम टाइम अगर हम उसे सिर्फ हाई फ्रिक्वेंसी ही दे, क्योंकि ट्विटर हाई फ्रिक्वेंसी के लिए ही बनाया बनाया होता है, तो वो ट्विटर अच्छा रिस्पॉन्स करेगा। जैसे कि मिड ड्राइवर्स जो होता है, मिड फ्रिक्वेंसी यानी कि वोकल्स जो स्पेशली देता है, उन्हें अगर हम मिड फ्रिक्वेंसी ही दे तो वो अच्छा रिस्पॉन्स देगा। और सेम तरीके से बेस स्पीकर भी है, बेस स्पीकर को हम अगर लो फ्रिक्वेंसी दे तो वो अच्छा रिस्पॉन्स देगा बाकी फ्रिक्वेंसीज के मुकाबले। और इन्हीं कामों के लिए यानी कि ड्राइवर्स में सेपरेट फ्रिक्वेंसीज को पहुंचाने के लिए ही इन सर्किट्स का इस्तेमाल लिया जाता है। और एक्स्ट्रा प्लास्टिक को मैं कट कर लेता हूँ क्योंकि बोर्ड ज़्यादा बड़ा बनाने से कोई फ़ायदा नहीं है, जो कंपोनेंट्स लगना है वही लगेगा और इससे कैबिनेट का जो जगह है वो भी बचेगा। और उसके बाद कंपोनेंट्स फिल करेंगे और कंपोनेंट्स आपको ध्यान से फिल करना है circuit diagram को देख देख के। ये भी आपको पता ही होगा अगर मेरा चैनल आप पहले से देखते आ रहे हैं तो मुझे कुछ बताने की ज़रूरत ही नहीं है। और मैंने पीसीबी लेआउट डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चाहे तो वहाँ से ले सकते हैं। और pcb droid app जिससे मैंने पीसीबी लेआउट डिज़ाइन किया था, मैं लिंक दे दूँगा उस ऐप का, आप चाहे तो डाउनलोड कर सकते हैं। और pcb droid app आप मोबाइल में ही रन कर सकते हैं, कंप्यूटर लैपटॉप की ज़रूरत नहीं है। हाँ, कंप्यूटर लैपटॉप में जब थोड़ा ज़्यादा अच्छा होता है, डिज़ाइन करने में थोड़ी आसानी होती है, मोबाइल में वो दिक्कत आती है, लेकिन आपको अगर एक्सपीरियंस है तो सब आसान है, ये तो आपको पता ही है। और ये मैं वायरिंग कर रहा हूँ, अच्छे से वायरिंग कर लेता हूँ मैं।
और इस सर्किट का काम ये है, ऑडियो फील्ड्स में जो हाई फ्रिक्वेंसी होता है, यानी कि आप कोई भी म्यूज़िक जब सुनते हैं उसमें जो हाई फ्रिक्वेंसीज होता है उसे निकाल के सिर्फ लो फ्रिक्वेंसी को subwoofer में भेजना, इससे हमें सिर्फ bass ही सुनाई देता है। और ये मेनली जो subwoofer होते हैं bass स्पीकर, उसके लिए डिजाइनेड है ये सर्किट। और इस सर्किट का फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है 27 हर्ट्ज से लेकर 250 हर्ट्ज तक, यानी कि 250 हर्ट्ज के ऊपर जो भी फ्रीक्वेंसी है उसे कट कर देगा। और ये सब कुछ मैंने गूगल में ही कैलकुलेट किया है। Op amp low pass filter calculator आप सर्च करेंगे, ऑल वेबसाइट मिल जाएगी आपको। और अगर आपको पहले से ही इन चीज़ों के बारे में नॉलेज है तो खुद से ही डिज़ाइन कर सकते हैं। और कुछ ही दिनों पहले मैंने एक हंड्रेड वाट एम्पलीफायर बनाया था, जो कि मेरे यूट्यूब चैनल में पहले से अपलोडेड है, आप चाहे तो देख सकते हैं। और उसी एम्पलीफायर के कैबिनेट पे मैं इस low pass filter को लगा रहा हूँ। इस टाइप से मैंने लगाया है, देख सकते हैं। और आप सुन पा रहे होंगे कि ऑडियो सिग्नल जो है वो बन रहा है हमारा, इसका मतलब चालू कंडीशन में है। और आप म्यूज़िक सुन सकते हैं कि कोई भी हाई फ्रिक्वेंसी या मिड फ्रिक्वेंसी नहीं है, सिर्फ लो फ्रिक्वेंसी सुनाई दे रहा है, यानी कि bass ही bass. और इस टाइप के वीडियो देखने के लिए आप मेरे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।